हेलो दोस्तों, कंप्यूटर के इस सातवें पार्ट में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम 500 क्वेश्चन की सीरीज चला रहे हैं, तो चलिए क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मेमोरी रैम या रोम की मात्रा मापी जाती है। तो जो भी मेमोरी होती है उनके अगर मात्रा को मापी जाए तो वो हमेशा मेगाबाइट में मापी जाती है, यानी एमबी में, ठीक है। तो तीसरा आंसर हो जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, सीपीयू वर्तमान में जिन प्रोग्रामों और डेटा को प्रोसेस कर रहा होता है उन्हें स्टोर करने के लिए किस कंप्यूटर मेमोरी का प्रयोग किया जाता है? तो उनको स्टोर करने के लिए हमेशा इंटरनल मेमोरी का हम प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो दूसरा का दूसरा हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन करते हैं। तीसरा तीसरा क्वेश्चन है, जब प्रोसेसर सीपीयू का प्रयोग करता है तब डाटा और प्रोग्राम कहाँ रखे जाते हैं? तो जो जब भी प्रोसेसर सीपीयू का प्रयोग प्रयोग करता है तो डेटा और प्रोग्राम हमेशा मेन मेमोरी में रखे जाते हैं, ठीक है। तो तीसरा का पहला हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। चौथा क्वेश्चन है, कंप्यूटर की प्रमुख मेमोरी डैश भी कहा जाता है। तो कंप्यूटर की जो मेन मेमोरी होती है उन्हें प्राइमरी स्टोरेज, इंटरनल स्टोरेज, कुछ भी कह, सब कुछ, मतलब ये जो है सब कुछ कहते हैं। तो इसमें प्राइमरी भी दिया है, आंतरिक भी दिया है, है तो ये इसमें हो जाएगा चौथा, ये सभी, ठीक है। आगे क्वेश्चन चलिए लेके चलते हैं। देखिए आसान सा क्वेश्चन है, रैम का फुल फॉर्म इसमें पूछ रहा है, तो रैम का फुल फॉर्म आप लोग जानते होंगे। इसमें तो रैम का फुल फॉर्म मुझे नहीं लगता किसी को नहीं पता होगा, तो रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, ठीक है। देखिए इसमें छठवां क्वेश्चन दिया है कि रैम किस तरीके का एग्जाम्पल है। तो आपको बता दें कि रैम एक वोलेटाइल मेमोरी है, ठीक है। वोलेटाइल मेमोरी को कहते हैं कि नॉन परमानेंट मेमोरी, ठीक है। तो छठा का चौथा हो जाएगा। चलिए सातवां देखिए क्वेश्चन, रैम में स्टोर की गई सूचनाएं वॉलेटाइल मानी जाती हैं, जिसका अर्थ है, वॉलेटाइल का मतलब मैंने पहले ही बताया था, यह नॉन परमानेंट होती हैं, स्थायी रूप से नहीं होती हैं, केवल अस्थायी रूप से यह उस कंप्यूटर में रहती हैं, ठीक है। तो ये देखिए दूसरा ऑप्शन देखेंगे तो आप इसमें दिया हुआ है, इस स्थायी रूप से नहीं, केवल अस्थायी से रूप से स्टोर होती हैं, ठीक है। चलिए अब हम करेंगे आठवां क्वेश्चन। आठवां क्वेश्चन चलिए करते हैं। रैम के बारे में निम्नलिखित में कौन सा कथन असत्य है? इसमें असत्य बताना है हम लोगों को। तो असत्य पहले, रैम हार्ड डिस्क स्टोरेज के समान होता है। तो देखिए रैम जो होता है वो स्टोरेज के समान नहीं होता, हार्ड डिस्क नहीं होता, तो ये पहले ही गलत हो गया, ठीक है। तो इसमें पहला हो जाएगा। और बाकी ऑप्शन देख लेते हैं। रैम एक अस्थायी, ये बिल्कुल बताया था आपको कि अस्थायी है, वोलेटाइल है, प्राइमरी मेमोरी है, तो और सब सारे इसमें सही हैं। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देते हैं, यदि प्रयोक्ता को सीपीयू में तत्काल उपलब्ध सूचना की जरूरत हो तो वह तो यह डैश स्टोर की जाती है। तो आपको बता दें कोई भी प्रयोग चला रहा है, जो भी कंप्यूटर चला रहा है, तो उसे जो उपलब्ध सूचना चाहिए वो हमेशा रैम में स्टोर होती है, ठीक है।
तो नौ नंबर का दूसरा हो जाएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन देखिए, डैश कम कंप्यूटर की मेमोरी है जहां सूचना अस्थायी रूप से संग्रहित होती है जब इसे प्रोसेसर द्वारा एक्सेस किया जाता है। तो जो दसवां नंबर क्वेश्चन है तो ये हमेशा रैम में स्टोर होती है, ठीक है। चलिए, कौन सी मेमोरी टेम्प्रेरी मेमोरी की तरह प्रयोग की जाती है? तो आपको पहले ही बताया था टेम्प्रेरी मेमोरी हमेशा वॉलेटाइल मेमोरी जो होती है वो टेम्प्रेरी होती है। दूसरा, चलिए आगे, डी रैम लाभ होता है, तो देखिए दो होता है रैम, एक डायनामिक होता है, स्टैटिक होता है। तो डायनामिक जो होता है चेंज होते रहता है, स्टैटिक थोड़ा सा लॉन्गिटिविटी उसमें रहती है, ठीक है। और सबसे बड़ा लाभ होता है कि जो डी रैम होता है वो एस रैम से बहुत ही चीप होता है, सस्ता होता है, ठीक है। तो सब यही एक लाभ है बस उसका, बाकी और बाकी चीज़ों में एस रैम ज़्यादा सही है, ठीक है। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस मेमोरी चिप की गति अधिक तेज है? तो आपको पहले ही बताया था किस मेमोरी का, तो एस रैम हो जाएगा, ठीक है, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, कंप्यूटर में स्थित स्थायी मेमोरी को निम्न में से क्या कहते हैं? तो इसमें तो पहले ही ट्रिक लगा हुआ है, तो इसको कहते हैं read only memory. Read only memory जो होता है बिल्कुल वो परमानेंट मेमोरी होता है, और, और जो रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है वो नॉन परमानेंट होता है, ठीक है। चलिए, रीड ओनली मेमोरी रोम की कौन सी विशेषता उसे उपयोगी बनाती है? तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए आप, तो इसमें सबसे अच्छा जो इसका उपयोगी चीज़ है, ये जब बिजली कट जाए, कनेक्शन कट जाए, तो डेटा जो है वो उसी में स्टोर रहता है, ये ना कि वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो इसमें आप दूसरा जब ऑप्शन देखेंगे, रोम में डेटा को खतरा नहीं होता, बिजली न होने पर भी वो उसी में रहता है, ठीक है, क्योंकि वो परमानेंट है इसलिए उसमें रह जाएगा। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन, जब अपन आप पहले एक कंप्यूटर को ऑन करते हैं तब सीपीयू में संग्रहित निर्देशों को प्रयोग में लाने के लिए पहले तैयार होता है। ये पूछ रहा है कि जब भी आप कंप्यूटर खोलेंगे तो सबसे पहले काम करने के लिए कौन सा जो मेमोरी होता है वो तैयार होता है, तो हमेशा रोम तैयार रहता है, ठीक है, रोम। पी रोम का फुल फॉर्म पूछा है, पी रोम का, तो प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी होता है, ठीक है, तो पहला हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अठारह नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है कि ई ई पी रोम का पूरा नाम क्या है? तो ई ई पी रोम का पूरा नाम होता है electrically erasable programmable read only memory, ठीक है, तो ये इसमें पहला हो जाएगा।
देखिए, जब इसमें बिजली बंद हो जाती है तो मेमोरी के कंटेंट्स गुम नष्ट नहीं होते। तो आपको बताया था रोम में नष्ट नहीं होते, तो तीनों ऑप्शन में रोम का ऑप्शन एक ई पी रोम दिया है, इरेजेबल प्रोग्राम मेमोरी, एक electrically erasable program read only memory है, तो ये सभी हो जाएंगे जिसमें प्रोग्राम नष्ट नहीं होता है, ठीक है। तो उन्नीस का चौथा। चलिए, कैश मेमोरी पूछ रहा है कि उसका लोकेशन स्थिति कहाँ होती है, तो ये सीपीयू और रैम के बीच में होती है, ठीक है। अब देखिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन, एक छोटे आकार की वोलाटाइल मेमोरी है जो प्रोसेसर के लिए उच्च गति का डेटा एक्सेस कराती है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन एक बार इस्तेमाल किए जाने वाले डेटा रखने में उपयोग की गई मेमोरी का एक प्रकार है? तो इसमें पूछ रहा है कि वो छोटे प्रकार का वोलाटाइल मेमोरी होती है जो, जो कोई भी प्रोसेसर रहता है तो उसको एक्सेस कराता है, डेटा को एक्सेस कराने में मदद करती है और सबसे तेज होती है। तो जो सबसे छोटी और सबसे तेज होती है उसको कैश मेमोरी बोलते हैं, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, अस्थायी रूप से संग्रहित डेटा के लिए उपयोग किया जाने वाला, फिर से अस्थायी आ गया, तो अस्थायी आप जान रहे हैं कैश डेटा भी जो होता है अस्थायी तरीके का होता है, ठीक है, टेम्परोरी होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी अति उच्च गति वाली सेमीकंडक्टर मेमोरी है जो सीपीयू को गति देती है? तो सीपीयू को गति देने का जो काम करता है वो भी कैश मेमोरी होती है, ठीक है। सबसे उच्च गति वाला पूछ दे तो तुरंत से आप कैश मेमोरी पर मार दीजिएगा। अब देखिए चौबीस number question, flash memory card को डैश समझा जाता है, इसका अर्थ है कि जब आप प्लेयर को बंद करेंगे तो आपका डेटा ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। तो अब हमारा डेटा तभी नहीं ख़त्म होगा जब हम नॉन परमानेंट टाइप का, जो नॉन वोलाटाइल टाइप का अगर हमारे पास मेमोरी रहेगा तो उसमें हमारा डेटा ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें नॉन वोलाटाइल होगा। नॉन वोलाटाइल वो होता है जो परमानेंट होता है, ठीक है। तो परमानेंट तरीके का हमारे पास जब रहेगा कोई भी मेमोरी तो उसका डेटा ख़त्म नहीं होगा, ठीक है। जब हम ख़त्म करेंगे तभी ख़त्म होगा, तो इसमें नॉन वोलाटाइल हो जाएगा। और ऐसे अगर परमानेंट नॉन परमानेंट तो परमानेंट हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, वह तकनीक जो मेन मेमोरी के वास्तविक साइज को बढ़ा देती है क्या कहलाती है? तो मेन मेमोरी का जो वास्तविक साइज बढ़ाती है उसको वर्चुअल स्टोरेज कहते हैं। जैसे आप क्लाउड मेमोरी की बात करते हैं कि आपके पास मेमोरी नहीं है तो आप ऑनलाइन जाके क्लाउड मेमोरी में अपना कुछ भी सेव करके रख सकते हैं, ठीक है। दूसरा हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन भौतिक रूप से विद्यमान एड्रेस से अधिक मेमोरी एड्रेस होता है? तो ये वर्चुअल मेमोरी में ही होता है, ठीक है, ज़्यादा उसमें स्टोरेज रहता है। जो आपके एक्चुअल में आपके पास जितना मेमोरी रहता है, जैसे मोबाइल में किसी लोगों को फ़ोटो वोटो डिलीट हो जाता है, कहते हैं कि इसको बचाना है तो चलो ड्राइव पे सेव कर देते हैं ऑनलाइन, तो ये क्लाउड कम क्लाउड मेमोरी में, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्चुअल मेमोरी, ठीक है। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सेकेंडरी मेमोरी के बारे में सत्य है? तो कौन सा कथन सेकेंडरी मेमोरी के बारे में सत्य है? देखिए सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, वो एक तरीके का परमानेंट मेमोरी होती है, ठीक है। तो जो परमानेंट मेमोरी होती है उससे इलेक्ट्रिक आए नहीं आए या कंप्यूटर आप अचानक से बंद कर दो, कुछ भी कर दो, वो मेमोरी आपके परमानेंटली आपके जो स्टोरेज डिवाइस है या फिर कंप्यूटर उसमें रहेगा। तो ऐसी स्थिति में सत्ताईस का पहला आंसर हो जाएगा, ठीक है। कंप्यूटर का कौन सा भाग सूचना को स्टर स्टोर करने में सहायक होता है? तो आप जानते हैं भाई कौन सा हम किसमें सूचना को स्टोर करते हैं, किसमें सेव करके अपनी सारी चीज़ों को हम रखते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डिस्क ड्राइव, ड्राइव में हमेशा सेव करके रखते हैं। चलिए आगे देखिए, डिस्क को ट्रैकों और सेक्टरों में विभाजित करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो डिस्क को हम ट्रैक में फॉर्मेट करके करते हैं, फॉर्मेटिंग कहते हैं, ठीक है। उसको निर्धारित करते हैं, फॉर्मेटिंग करते हैं, C drive, D drive, E drive, तो यही कह रहा है सेक्टर और ट्रैक में विभाजित किया जाता है, ठीक है। तीस नंबर, हार्ड ड्राइव को स्टोर करने के लिए डैश उपयोग किया जाता है। तो हार्ड ड्राइव को आप स्टोर करने के लिए आप जान रहे हैं कि जो उसमें कुछ भी स्टोर करेंगे वो परमानेंटली होगा, स्थायी तरीके से होगा, ठीक है। तो इसमें हो जाएगा स्थायी डेटा। फ्लॉपी डिस्क पर डेटा को रिंग में रिकॉर्ड करना डैश कहलाता है। तो फ्लॉपी डेटा पर रिंग रिकॉर्ड उसको सेगमेंटेशन कहते हैं, सेगमेंट्स, छोटे छोटे सेगमेंट्स में डिवाइड करके उसको लगाते हैं, ठीक है। पर्सनल कंप्यूटर के लिए सबसे प्रचलित स्टोरेज डिवाइस कौन है? तो पर्सनल कंप्यूटर में जो सबसे ज़्यादा यूज होता था वो फ्लॉपी डिस्क का यूज होता था, ठीक है। तैंतीस नंबर, डिस्क के उस कंटेंट को क्या कहते हैं जो उसे जो उसे बनाते समय रिकॉर्ड किया जाता है और जिसे प्रयोक्ता मिटा या बदल नहीं सकता है, ठीक है। तो इसमें रीड ओनली हो जाएगा। रीड ओनली मेमोरी कहाँ है? हाँ, केवल रीड।
चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, डैश सबसे सामान्य प्रकार की स्टोरेज डिवाइस है। तो सबसे सामान्य प्रकार की स्टोरेज डिवाइस आप जानते हैं मैग्नेटिक डिवाइस जो होती हैं अमूमन सभी में पाई जाती हैं, तो सबसे सामान्य प्रकार का स्टोरेज डिवाइस होता है, ठीक है। निम्नलिखित में से अधिकतम डेटा की मात्रा को स्टोरेज माध्यम में संग्रहित करके रखा जा सकता है। तो हमेशा मैग्नेटिक स्टोरेज डिवाइस में हमेशा संग्रहित करके रखा जाता है क्योंकि परमानेंट टाइप की मेमोरी होती है। सी डी रोम का या सी डी आर डब्ल्यू का फुल फॉर्म पूरा होता है, सी डी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क और आर डब्ल्यू का होता है रीराइट, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हमारा हो जाएगा कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइट। क्या है सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, री रीयूजेबल ऑप्टिकल स्टोरेज का टिपिकली एक्रोनिम डैश होता है। तो वही रीराइट, वही क्वेश्चन भी दूसरे तरीके से पूछ रहा है। C D R W disc dash, तो इसमें क्या होता है कि कोई भी डिस्क को उसमें आर डब्ल्यू जहाँ दिया है उसमें ये जान लीजिए कि वो इरेज कर सकते हैं, फिर से मिटा के उसको दोबारा फिर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका चौथा हो जाएगा, रीराइट कर सकते हैं और इरेज भी कर सकते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन से मीडिया में डेटा जानकारी उनमें उपयोगकर्ता द्वारा एक से ज़्यादा बार स्टोर करने करने लिखने की क्षमता है, ठीक है। तो एक से ज़्यादा बार स्टोर करने लिखने की क्षमता है, तो फिर से वही क्वेश्चन पूछ रहा है लेकिन फिर घुमा के पूछ रहा है, ठीक है। तो इसका भी सी डी आर डब्ल्यू हो जाएगा। चालीस नंबर देखिए, एक कॉम्पैक्ट डिस्क को क्या कहते हैं जो लगभग 650 से 800 एम बी का डेटा या 70 से 80 मिनट का म्यूजिक स्टोर कर सकता है। तो ऐसे को हम क्या कहेंगे, ऐसे को हम सी डी रोम कहते हैं, ठीक है। एक सी डी रोम और सी डी आर डब्ल्यू में क्या अंतर होता है, तो अगर थोड़ा सा भी आप इसका फुल फॉर्म पढ़े होंगे, जानते होंगे तो आसानी से बता देंगे आप इसको कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। एक में कह रहा है कि सी डी रोम है, एक में कह रहा है सी डी आर डब्ल्यू है। तो एक रीड ओनली है, एक रीराइट है, ठीक है। तो एक पर लिखा जा सकता है और एक पर केवल पढ़ा जा सकता है। तो इकतालीस का हमारा पांचवा हो जाएगा। बयालीस नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि डीवीडी का इसमें फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो डिजिटल वीडियो डिस्क होता है इसका फुल फॉर्म।
चलिए आगे चलते हैं। तिरालीस नंबर, निम्न में से कौन सी स्टोरेज डिवाइस उपकरण का उदाहरण है? तो स्टोरेज डिवाइस कौन है? मैग्नेटिक डिस्क, टेप, डीवीडी, सब कुछ ये सारी चीज़ें हैं जिनमें आप स्टोर कर सकते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। चौवालीस नंबर, डीवीडी डैश का उदाहरण है। तो डीवीडी किसका उदाहरण है पूछ रहा है, तो ऑप्टिकल डिस्क, आसान क्वेश्चन था। चलिए ब्लू रे डिस्क का पूछ रहा है कि यूज किसमें किया जाता है, तो ब्लू रे डिस्क का यूज प्ले स्टेशन में किया जाता है अमूमन, ठीक है। Pen drive, pen drive remove करने वाली परमानेंट डिवाइस है, सेकेंडरी स्टोरेज भी उसको कहते हैं, ठीक है। तो इसका हो जाएगा एक हटाई जाने वाली द्वितीय स्टोरेज डिवाइस यूनिट। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। थ्री क्वेश्चन है, 3.5 इंच वाली फ्लॉपी डिस्क की क्षमता क्या होती है? तो पहले क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हुआ करता था, लेकिन अब ऐसे क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, तो आप ये याद कर लीजिए सीधे सीधे कि 1.44 MB का होता है वो स्टोरेज डिवाइस, ठीक है। स्टोरेज डिवाइस निम्न में से कौन सी नहीं है? तो आप देखिए इसमें साफ दिख रहा है, डीवीडी है, सीडी है, फ्लॉपी डिस्क है, हार्ड डिस्क है, प्रिंटर स्टोरेज डिवाइस नहीं है। देखिए इसमें पूछ रहा है कि स्टोरेज डिवाइस का मुख्य फोल्डर क्या कहलाता है, तो मुख्य फोल्डर को हमेशा रूट डायरेक्टरी कहते हैं, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि एक बिट का अभिप्राय क्या है, तो ये जो सबसे छोटी इकाई होती है वो बिट होती है, कोई भी कोई भी डिजिटल इंफॉर्मेशन होता है उसका सबसे छोटा यूनिट होता है, ठीक है। तो ये चौथा हो जाए डिजिटल सूचना सूचना की सबसे छोटी इकाई। इक्यावन नंबर डैश का प्रयोग computer memory, floppy disk, CD ROM drive तथा हार्ड ड्राइव की संग्रहण क्षमता को मापने के लिए किया जाता है। तो आपको जानते हैं बाइट्स में मापा जाता है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी वैध मेमोरी यूनिट नहीं है? तो के बी होता है, वाई बी होता है, पी बी होता है, ठीक है, जेटाबाइट, पेटाबाइट, किलोबाइट, लेकिन I L B कोई किसी तरीके का यूनिट नहीं है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तिरपन नंबर, निम्न में से फोर बिट के समूह का एक और नाम है। तो जब चार बिट का एक समूह बनता है उसको निबल बोलते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा, निबल, ठीक है। चौवन नंबर क्वेश्चन है, कंप्यूटर संक्षिप्ताकार के बी का सामान्यतः अर्थ होता है। तो के बी किलोबाइट कहते हैं, बिल्कुल आसान है ये। चलिए आगे देखते हैं। कितने मेगाबाइट में एक गीगाबाइट होता है? तो ये भी आसान है, दस सौ चौबीस मेगाबाइट में गीगाबाइट होता है, ठीक है।
चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन देखिए, एक डैश लगभग एक मिलियन बाइट्स होते हैं, तो कितने में एक मिलियन बाइट होते हैं? तो एमबी में एक मिलियन बाइट होता है, ठीक है, मेगाबाइट, एक एमबी में एक मिलियन बाइट होता है। और आपको ये बता दें कि एक जीबी में, जो एक जीबी होता है उसमें एक बिलियन होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए वही क्वेश्चन है, लगभग एक बिलियन, तो एक बिलियन हम एक जीबी में एक बिलियन होता है, ठीक है। पेटाबाइट में पूरा कितने गीगाबाइट होते हैं, तो gigabyte ten twenty four into ten twenty four gigabyte होंगे इसमें। आपको ये यूनिट वाला भी एक पढ़ा दूंगा कि इसमें बता दूंगा कि कित, सारे कितने यूनिट होते हैं, M B, K B, Y B, P B, ये सब कितने होते हैं, इनको कैसे याद किया जाता है, इसका भी एक वीडियो बना दूंगा जिससे आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। चलिए उनसठ नंबर, क्लाउड कंप्यूटिंग में डेटा को कहाँ स्टोर किया जाता है? तो क्लाउड कंप्यूटिंग में हमेशा डेटा को सर्वर पर स्टोर करेंगे, ठीक है। देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लीजिए। लास्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी क्लाउड कंप्यूटिंग की सर्विस है? तो प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, इसमें प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस, अब तो कई सारी सर्विसेज आ चुकी हैं, उस समय यही था, ठीक है, प्लेटफॉर्म एज ए सर्विस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।